साथ क्यों पहले सरकारी योजनाएं और कारकाम सरफ कागजों तक्सिमेट कर रह जाते थे और रुपिय मार लिये जाते थे क्योंकि सरकार और जनता के बीच एक बहुत बड़ी खाई थी और उनके इरादों में भर भर करके बेमानी भरी पड़ी थी ये खाई राजनिती की थी अपसरसाई की थी ब्रच्चाचार की थी और सम्वेदन सिल्टा की थी आपका ये सेवक इस खाई को पाटने में निरंतर जुटा है और इसमें अभूत पुर्वत सफलता भी मिली है ये जनभागीदाली का ही पड़णाव है जिसके कारण सिर्फ साट महने में ही देज भर में ग्यारा करोड से अधिक सवचालाई बने यहां जारखन में भी करीब 36 लाग सवचालाई तयार हो गए आप याद किजिए पांच साल पहले लोग चर्चा करते थे कि जिस जारखन की आधिसी जादा अबादी खूले में सोच करने पर मजबूर है जहां कि माताएं बेहने बेटिया गोड़ पीड़ा में हैं अंदरे में उनके साथ अन्होनी होने की आसंकावनी रहती है वहाँ सफलता कैसे मिलेगी लेकिन जारखन के आधिवासी साथियों ने बेहनों ने इसको सरकारी अभियान नहीं रहने दिया इस अभियान को अपना मना कर आगे बढ़ाया परणाम आप देखी रहे हैं आज जारखन के दूर सुदूर इलाकों में गने जंगलों के बीच बसे गरीब परिवारों को आधिवासी भाई बेहनों को उनको भी आज साउचाना ही मिला है सरकार ने सिरफ प्रोच्छान दिया बाकी काम तो जंता जनार्दन ने कर दिया रानी मिस्त्री बेहनों ने कर दिया यही तो स्वराज है यही तो सुसासन का अधार है